यो गाइस हेलो एंड वेलकम बैक तो अनदर वीडियो जैसे कि आप सबको पता है कि एशिया कप का फाइल अभी भी खतम होगा एंड श्रीलंका है बीटेन पाकिस्तान जो कि एक्सपेक्टेड था यार अगर आप क्रिकेट देखते हो आपको पता है कि श्रीलंका एक बहुत ह बन गई थी रिसेंटली पाकिस्तान यार बिल्कुल भी वह एशिया कप जीतने के मूड में नहीं था ऐसा लग रहा था जैसे भाई उनको प्लेस प्लेस करना है यार यह बाबर आजम आज भी कैसे ओपन करते मुझे समझ नहीं आता बाबर आजम को बोलते थे कि नंबर वन लोग क्लाप करेंगे वाई रिजवान डटारा बोल सकते हैं कि रिजवान ने फांडिशन दिया था इस पूरे ऐस्या कप में पाकिस्टन के लिए बडट क्या चूतिया परफोर्मिनस था यार वो एक नंबर का चुनिया परफोर्मिनस था मतलब कैसे भी करके एशिया कपक जो एक मैच आप बोलो कि यार थांग गॉड रिजवान था हमारे पास ने तो यह मैची नहीं जीच सकते तो भाई ऐसा कोई मैच नहीं था रिजवान ने कोई गेम चेंजिंग इनिंग्स खेली नहीं है मतलब एक साइट से पस इतना अब उसके लिए शुक्र गुजार हो सकत हो उसका वडिन्डू भी आउट हो गए ते लेकिन भानु का राजा पक्षाया आज वो दिखाया बंदेने कि उस बंदे का इस कितना टैलेंट और कितना पोटेंशिल है इस श्रिलंगा क्रिकेट को आगे लेगे जाने के लिए और मैं यह बोलूँगा कि हमें नया यूत न आप इस श्रीलंक डाटेंट का इस श्रिलंका में नाम प्रमोघ मदूशन का दिखाए वह बंदे को वहारी अन लक्की आपकल दिखाए बंदे को यह वह एक पल्रमाद बालेंग यार मतलब जैसा पिच्च इमांड करता था वैसी बॉलिंग आपर दीमां नर्सी परिषा कर कुछ हुआ लेगिन आप पाकिसान ने गलतिया क्या कि पाकिसान ने बॉलिंग तो खराब नहीं कि मैं यह नहीं बोलूंगा चलो ठीक है 5845 तक तुमने श्रिलंका को यह कर दिया था अब भाई पहली बात तो बात करेंगे यारो क्या कैच में वह अजीव सी कॉमेडी हुई है पाकिसान आप फेमस फॉर डाट कॉमेडी करने के लिए बहुत फेमस है उनका कुछ ना कुछ ऐसे काटून बनते ही रहते ही मीम्स बनते ही रहते यह सौरी यह और पाकिसान यह वाचिंग दिस वीडियो बट तुमको ही पता है यार हर बार तुमारे फिल्डे जैसा कुछ फिल्डिंग करते ही है अब वर्ल्ड कप याद कर लो हसन अली ने काट चोड़ा था उसका दियादी है मैथ्यू वेड ने अगले तीन बॉल में क्या किया था तुमारे साथ तो भाई यह तुमारा फिल्डिंग से ही मैच हारने का लिखा है बरसों से और लिखा रहेगा मतलब कोई भी एक पावर प्ले मुझे याद निया जहां उन्हें ने छे वर में साथ ठोक दियो इस एशिया कप में ऐसा हुआ नहीं है फखर जमान जैसा बंदा आपके पास वंडाउन में आता है जो इतना अग्रेसिव बैट्समन है इतना स्ट्रॉंग बैट्समन और उस का काम है इनिंग स्टेच करना अब देख लो इंडिया में विराट कोली ने क्या किया वह इनिंग स्टेच किया उसने एशिया कप में बाकि सब तो भाई शरम ना करें हमारा कैप्टन सर रोहिट शर्मा भाई उन्होंने भी क्या गजबी कैप्टन सी किये बाकि डेट टीम भी इस वक्त मैं बोलूंगा उनको बहुत मैंनत करना पड़ेगा अपने बैटिंग यूनिट और बालिंग यूनिट बालिंस करने के लिए बट पाकिस्तान को भी यह सब चीज़े धान रखनी पड़ेगी मुझे असा लाग रहा है बाटिंग और में भी थोड़ा खराब ह सबसे पहले और रिज्वान को कोई डंडे मारो यार रिज्वान और के राउल यह दो बैट्समन ऐसे हैं यहां पर इस पूरे में को लगता है विश्वा में जिनको टीट्विंडी का मतलब भी नहीं समझ आता भाई ऐसा लगता है लोग लोग सिव अपने ले खेलते हैं इ इसा लग रहा था भाई रिज्वान तो भाई अपने में को टॉप स्कोर बनना इसके लिए खेल रहा था ट्राजिक ट्राजिक पर्फॉर्मस बट वेल्डन श्रिलंका भाई तुमने डिजर्व करते ते यह अश्या कप जीतने को पहले सी जब सूपर फोर में जब तुमने अश्या को सप्राइस किया अव तुमने श्री लंका अंटल थैन गाईस सी यह नेक्स वीडियो